हेलो फ्रेंड्स, क्या आप pc या लैपटॉप पे YouTube वीडियो देखते हैं? तो यार ये वीडियो आप लास्ट तक कंप्लीट देखें। ये वीडियो देखने के बाद में आपको बहुत सारी हेल्प मिलने वाली है। इसके लिए आपको Google Chrome browser इंस्टॉल करना होगा। तो फ्रेंड्स, आई बटन पे मैं लिंक दे रहा हूँ, आप वीडियो देख सकते हैं। तो सबसे पहले आपको Google Chrome browser ओपन करना है और यहाँ पे आपको सर्च करना है Google dot com. Google dot com search करने के बाद में दोस्तों यहाँ आपको इसे ओपन कर लेना है। यहाँ आपको सर्च का ऑप्शन मिलेगा। सर्च के ऑप्शन पे आपको क्लिक करके यहाँ पे टाइप करना है एक्सटेंशंस। YouTube वीडियो फ्री में कैसे डाउनलोड कर सकते हैं? फ्रेंड्स, मैंने आई बटन पे वीडियो का लिंक दिया है, आप वो वीडियो देख के डाउनलोड कर सकते हैं। इस पर क्लिक करने के बाद में दोस्तों यहाँ बहुत सारी वेबसाइट्स आपके सामने आ जाएगी। तो सबसे पहले जो वेबसाइट आए क्रोम वेब स्टोर, आपको इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। इसके बाद कुछ ही सेकंड में वेबसाइट ओपन हो जाएगी। वेबसाइट ओपन हो जाने के बाद में दोस्तों यहाँ आप देख सकते हैं आपको ऑप्शन मिलेगा साइन इन का। तो फ्रेंड सबसे पहले आपको यहाँ इसे गूगल आईडी लगा के आपको यहाँ देख सकते हैं मैंने अपनी गूगल आईडी लगा के इसे साइन इन कर रखा है। तो आप भी अपनी गूगल आईडी लगा के यहाँ आप साइन इन कर ले। यदि आप साइन इन ऑलरेडी आपने यूट्यूब वगैरह साइन इन कर रखा है तो आपको इसकी आवश्यकता नहीं होगी। इसके बाद दोस्तों यहाँ सर्च द स्टोर का आपको ऑप्शन मिलेगा, यहाँ आपको यूट्यूब सर्च कर लेना है। इसके बाद यूट्यूब लिखा आएगा, इस पर क्लिक कर दें। इसके बाद दोस्तों यहाँ देख सकते हैं दो एक्सटेंशंस आपके सामने आ गए। तो इनमें से किसी एक को आप अपने chrome browser पर ऐड कर सकते हैं। दोनों में से किसी को भी आपने ऐड कर लिया तो फ्रेंड्स आपके YouTube वीडियो पे ऐड आना बंद हो जाएंगे। इसके बाद दोस्तों आपको ऐड टू chrome जो कि सामने लिखा है इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में ऐड एक्सटेंशंस पे आपको क्लिक कर देना है। इसके जस्ट बाद में दोस्तों ये अपने chrome browser पे ऐड हो जाएगा। तो यहाँ देख सकते हैं adblock to YouTube has been added to Chrome लिखा गया। तो आपको इसकी आइकन पे क्लिक करना है। यहाँ आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, दोनों को आपको अनेबल कर देना है। अब बात करेंगे फ्रेंड्स किस प्रकार आप YouTube वीडियो देखते हैं तो बार-बार उसका साइज चेंज ना हो। तो इसके लिए दोस्तों यहाँ आपको टाइप करना होगा यूट्यूब ऑटो। तो यहाँ आप जैसे ही आप टाइप करेंगे तो देख सकते हैं यूट्यूब ऑटो लिखा गया, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करने के बाद में यहाँ देख सकते हैं दोस्तों दो एक्सटेंशन हमारे सामने आ गए। तो इनमें से किसी को भी आप अपने Google Chrome browser पे ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ फ्रेंड हम automatic 4K HD for YouTube इस एक्सटेंशन को हम अपने Google Chrome browser पे ऐड कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ ऐड टू chrome पे क्लिक करते हैं तो यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन आएगा ऐड एक्सटेंशन, तो यहाँ हम क्लिक कर देते हैं। इसके बाद में दोस्तों यहाँ देख सकते हैं ये ऐड हो चुका है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ आप देखेंगे कि यहाँ बहुत सारी साइज यहाँ आपको दिखाई देगी। तो फ्रेंड्स यहाँ से आपको एक सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद में दोस्तों आप जो भी YouTube वीडियो प्ले करेंगे उन पे दोस्तों वही साइज़ हमेशा बनी रहेगी।
इसके बाद फ्रेंड्स आपको फिर से यहाँ टाइप करना होगा यूट्यूब डार्क। तो यहाँ देख सकते हैं यूट्यूब टाइप करते ही नीचे यूट्यूब डार्क लिखा गया, तो इस पर हम क्लिक कर देते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ बहुत सारी थीम यहाँ देख सकते हैं आप, जो कि एक्सटेंशन है। हम हम अपने Google Chrome browser पे इनमें से किसी को भी ऐड कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम यहाँ ऐड कर देते हैं डार्क थीम फॉर यूट्यूब इस एक्सटेंशन को। तो फ्रेंड्स यहाँ हम ऐड टू क्रोम पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद में फिर से हमें यहाँ क्लिक कर देना है। इसके बाद में फ्रेंड्स यहाँ देख सकते हैं ये हमारे Google Chrome browser पे ऐड हो चुका है। यहाँ ज़्यादा सेटिंग्स आपको देखने को नहीं मिलेगी, तो आपको यहाँ कुछ भी चेंजेस नहीं करना है। इसके बाद में फ्रेंड्स हम यहाँ यूट्यूब ओपन करके देखते हैं क्या हमने जो डार्क थीम लगाई है क्या ये वर्क करता है या नहीं। तो यहाँ आप देख सकते हैं यार बिल्कुल हमारा यूट्यूब डॉट कॉम जो हमने यहाँ ओपन किया है, तो यहाँ देख सकते हैं बिल्कुल डार्क थीम के साथ में दिखाई दे रहा है। तो फ्रेंड्स यहाँ आपको कोई ज़्यादा सेटिंग्स नहीं करनी है, ऑटोमेटिकली ये काम करेगा। इसके बाद फ्रेंड्स बात आती है कि आप एक्सटेंशंस को रिमूव कर सकते हैं, जब चाहे आप इन्हें रिमूव कर सकते हैं। तो यहाँ देख सकते हैं रिमूव फ्रॉम क्रोम का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, आपको इस पर क्लिक करके इसे रिमूव कर देना है। फ्रेंड्स यदि आप चाहें तो यहाँ मेन्यू बार से आप इन्हें हाइड भी कर सकते हैं, तो आपको यहाँ ऑप्शन मिल जाएगा हाइड इन क्रोम मेन्यू, तो आप इन्हें हाइड कर सकते हैं। यदि आप चाहें फिर से मेन्यू बार पे शो हो तो यहाँ देख सकते हैं शो इन मेन्यू का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो यहाँ से आप इसे वापस से शो कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो यार लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर ले। आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए नोटिफिकेशन बेल पे ओके कर दे। मिलते हैं फ्रेंड्स ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। धन्यवाद।